Hello my family, what is how are you? Managing your resources is one of the most important step in high performance. Life के अंदर हो या business के अंदर हो या sales के अंदर हो अगर आपने resources को सही से manage नहीं कर रहे हैं तो आप कभी भी peak performance को achieve नहीं कर सकते आप कभी भी उस peak level of productivity पे नहीं जा सकते and money is one of the most important resource तो इसलिए मैं आज आपके साथ एक ऐसी advice share करने वाला हूँ about money जो मने वारन बफे से सीखी थी वारन बफे जो कि दुनिया के सबसे बड़े investor है billionaire है उनसे ही मने advice सीखी और आपने like में apply किया and trust me life is altogether a different one तो अगर आप उस advice के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखेगा और अगर आपने अभी तक अभी तक इस चैनल के सबस्क्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सबस्क्राइब कर लीजिए and please press the notification बटन Hello my dear friend, my name is अल्वाग गेरा और मैं एक high performance coach हूँ और मैं है करतो direct sales network marketers और small business owners की in maximizing their sales potential My dear friend, आज मैं आपके साथ Warren Buffett की एक बहुत ही भेत्रे advice about money share करने वाला हूँ बहुत बार ऐसा होता है हम उन resources को बाय कर लेते हैं उन resources पर पैसा लगा देते हैं जिनकी हमें अभी इतनी ज़रूरत नहीं होती और बाद में हम repent करते हैं ऐसा मेरे साथ भी होता था बहुत बार ऐसा होता था मैं कोई चीज़ खरीद लेके आता था और अगर वो चीज़ पर नुकसान हो जाता था तो मैं कभी कबार तो उसको repair करवाने की position भी नहीं होता था ऐसा मेरे साथ हुआ है life के अंदर और तब मैंने Warren Buffet की advice को पड़ा और उसके बाद मैंने से अपनी life में apply किया and life is totally different मैई डिफरेंट Warren Buffet ने बोला if you cannot buy it second time do not buy it the first time यानि की अगर आप किसी asset को किसी चीज़ में आप invest करने जा रहे हैं या कोई भी आप खर्चा करने जा रहे हैं अगर आप उसको immediately second time buy नहीं कर सकते तो उसको first time ही buy मत कीजिए for example मान लीजिए आपने कोई बहुत महंगा phone खरीदा प्रभू ना करें आप बाहर निकले घर अपना showroom से बाहर निकले और वो चोरी हो गया या वो गिर के टूट गया अब आपको दुबारा से उसको खरीदना है और अब आपके पास resources नहीं है कि आप उसको second time buy कर पाए तो उसको first time पर ही buy मत कीजिए that means जितने आपके resources है उसके 50% से कम level के lifestyle को अगर आप उने life में लेके चलेंगे तो आपको कभी भी अपने lifestyle के अंदर minus level देखना नहीं पड़ेगा I hope इस advice आपको ज़रूर help मिली होगी अगर help मिली है तो इस वीडियो को like, comment and share ज़रूर करें आप मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ Till then, stay safe, staypless, bye Take care